हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Mains PreP CGPSC में। तो दोस्तों, आज के जो लेक्चर है तो उसमें हम जो पिछले लेक्चर से देखते आ रहे हैं paper-7 का जो part-2 है अंतर्राष्ट्रीय संगठन, तो उसके अंतर्गत जो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है आईएमएफ से रिलेटेड, वर्ल्ड बैंक और जो एशियाई बैंक है। तो एशियाई बैंक के अंतर्गत जो एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक है और एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो ये चीज़ें देखेंगे। ओके, और जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है या जो ब्रिक्स बैंक है तो वो हम देख चुके हैं पहले ही जब हम सार्क और ब्रिक्स पढ़े थे। तो इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है, प्रीवियस क्वेश्चन जो पूछे गए थे, तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि आईएमएफ के मुख्य उद्देश्य क्या हैं, विश्व बैंक के प्रमुख प्रकार या फंक्शन क्या हैं और आईएमएफ के उद्देश्य एवं लक्षणों को लिखिए। तो ये तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं एमपीपीएससी में, जिससे हमारा जो paper-7 है उसमें जो नया जो अपना सिलेबस डाला गया है तो उसके अकॉर्डिंग तो ये सारे क्वेश्चन बनते हैं। ओके, तो हम देखेंगे, स्टार्टिंग करेंगे आईएमएफ से। तो दोस्तों आईएमएफ से पहले हम देखेंगे कि इसकी पृष्ठभूमि क्या रही, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो जो द्वितीय विश्व युद्ध का दौर चल रहा था, ओके, 1945 तक, तो उसके बाद क्या हो गया था, तो जो यूरोप है और जो पूरा विश्व है तो उसकी अर्थव्यवस्था जो है वो चरमरा गई थी। तो उसके बाद क्या हुआ, जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक, तो इनकी आवश्यकता पड़ी। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व की जो वित्तीय व्यवस्था के स्थायित्व के लिए इनका गठन किया गया, स्थापना किया गया। और इसके लिए जो अटलांटिक चार्टर था 1940 का, तो उसके अकॉर्डिंग ही आगे जुलाई 1940 में, 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, ओके, तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन बुलाया गया। तो इसमें क्या किया गया था, जो 44 देशों के प्रतिनिधि है वो शामिल हुए थे, जिसमें भारत की ओर से सी डी देशमुख के नेतृत्व में भारतीय प्रतिनिधित्व ये भी शामिल हुआ था। और इसका उद्देश्य क्या था इस सम्मेलन का, एक नया अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली, इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम, तो इसको कार्यान्वित करने पर विचार करना इसका उद्देश्य था ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का। तो जो सम्मेलन में जो निर्णय लिए गए उसी के बाद ही जो आईएमएफ है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और विश्व बैंक, तो इसकी स्थापना की गई थी। और इन दोनों को आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को ब्रेटन वुड्स की जुड़वा संतानें भी कहा जाता है, ब्रेटन वुड्स ट्विंस भी कहते हैं, क्योंकि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के बाद ही इन दोनों संगठन का निर्माण हुआ था। इन दोनों का मुख्यालय ही, दोनों का जो मुख्यालय वो वाशिंगटन डीसी में है, यूएसए में। ओके, तो जो ब्रिटन, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन था उसमें दो प्रकार के प्रस्ताव थे। एक जो यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन का जो प्रस्ताव था उन-, वो जे एम कीन्स, तो ये लेकर के आए थे, और यूएसए में डी एल वाइट। तो इन्होंने दो प्रकार से प्रस्ताव का प्रारूप दिया था, तो जिसमें अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त संस्था, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वित्त संस्था, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संगठन और अंतर्राष्ट्रीय तटस्थ मुद्रा। तो इसके इन चारों के बारे में कीन्स प्रस्ताव बोलते हैं। तो ये यूके का था और जो वाइट प्रस्ताव है तो इन्होंने केवल शुरुआत के जो दो है, अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त संस्था और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वित्त संस्था, तो इन दोनों की ही बात कही थी। और तो इन दोनों में से जो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन है उसमें यूएसए का डीएल वाइट प्रस्ताव ये पास हुआ था और ये फेल हो गया था। ओके, तो ये जो दो चीज़ें हैं जो आप देख रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त संस्था, यही फिर आगे चल करके आईबीआरडी अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, जिसे हम विश्व बैंक के नाम से जानते हैं, तो इसकी स्थापना की गई और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वित्त संस्था, तो इसके रूप में आईएमएफ की स्थापना की गई ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के माध्यम से। और आपको जो प्री वगैरह में क्वेश्चन पूछते रहता है कि विश्व बैंक की रिपोर्ट, तो ये वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी करता है वर्ल्ड बैंक और वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, तो ये रिपोर्ट कौन जारी करता है? आईएमएफ जारी करता है। तो दोस्तों हम देखेंगे अब डिटेल में आईएमएफ और विश्व बैंक के बारे में। इससे पहले हमें कुछ शब्दावली उसको ध्यान में रख लेना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली, तो आपको टू मार्क्स में क्वेश्चन पूछ सकता है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम क्या होता है। तो जो हम देखें ब्रेटन वुड्स सम्मेलन, तो वहाँ से भी हम देखे थे अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली की आवश्यकता पर विचार करने के उद्देश्य से ही जो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन बुलाया गया था। तो ये होता क्या है, जो अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली है तो ये बाह्य भुगतान, बाह्य भुगतान क्या होता है, आंतरिक भुगतान मतलब देश के अंतर्गत, और जो इंटरनेशनल पेमेंट है एक देश से दूसरे देश के मध्य, तो ये बाह्य भुगतान कहलाता है। ओके, तो इसको संपादित करने वाली एक व्यवस्था है अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली, मतलब कि विभिन्न देशों के मध्य जो भुगतान है तो उसको किस प्रकार से किया जाएगा, उसकी व्यवस्था कौन संभालता है, अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली। तो ये नियमों से रिलेटेड होता है, इसमें इंस्ट्रूमेंट होते हैं कि कैसे ये आईएमएस कार्य करेगा और फैसिलिटीज़ और साथ ही साथ इसका संगठन क्या होगा, तो इन सभी से मिलकर के आईएमएस बना होता है। और इसका वर्गीकरण दो आधारों पर किया जा सकता है कि जो बाह्य भुगतान है तो उसमें विनिमय दर किस प्रकार से रहेगा, तो ये इकोनॉमिक्स का टॉपिक है, नियत मुद्रा व्यवस्था, उत्प्लावित मुद्रा व्यवस्था और प्रबंधित मुद्रा व्यवस्था। ओके, और साथ ही साथ जो विदेशी भंडार, तो इसका रूप क्या होगा कि जो विदेशी भंडार क्या वो स्वर्ण मानकों पर चलेगा या फिर स्वर्ण विनिमय मानक पर चलेगा या शुद्ध न्यायिक मानक, तो ये भी इकोनॉमिक्स के टॉपिक है। तो इस प्रकार से होता है, केवल आइडिया लेना है आपको, डिटेल में नहीं जाना है। और आईएमएस के तीन प्रकार के कार्य होंगे। ओके, तो इसमें पहला क्या है, जो विभिन्न देशों के मध्य एडजस्टमेंट, सामंजस्य बना के रखना, और जो लिक्विडिटी, तरलता की जो व्यवस्था है उसको बना करके रखना, साथ ही साथ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करना, जो विभिन्न सदस्य रहेंगे आईएमएस के, इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम के। तो इसके तीन प्रकार के कार्य हैं, ये आपको PDF में मिल जाएगा, आप पढ़ सकते हैं अच्छे से। और अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली के उद्देश्य क्या होना चाहिए कि एक इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम जो बनेगा तो वो कब अच्छा कहलाएगा, इसके उद्देश्य क्या होने चाहिए कि जो विदेशी व्यापार है और जो विदेशी निवेश, तो इसका मतलब मैक्सिमाइजेशन किया जाना चाहिए, महत्तमीकरण किया जाना चाहिए और विश्व के राष्ट्रों के बीच व्यापार के लाभ का सामयिक वितरण किया जाना चाहिए। ओके, क्योंकि जो विकसित देश हैं तो ज़्यादा विकसित हैं और जो विकासशील देश हैं उनको भी अधिक से अधिक लाभ पहुंचाना, ओके, सामयिक वितरण करना, तो ये आईएमएस का उद्देश्य होता है। ओके, आपको टू मार्क्स में ये भी पूछ सकता है बहुपक्षीय वित्त संस्था क्या होता है, मल्टीलेटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। तो ये क्या होता है, विश्व के जो विभिन्न देश हैं तो उनके सरकारों के साझा अंशदान, तो वो सभी पैसा मिलाएंगे तो उससे जो जो सिस्टम बन करके आएगा वो क्या कहलाएगा, बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान, जैसे कि आईएमएफ है और वर्ल्ड बैंक है। ये सभी क्या है, बहुपक्षीय वित्तीय संस्था है। क्यों है? क्योंकि इसमें जो सदस्य देश है तो वो इसमें अंशदान करते हैं, पैसा मिलाते हैं, फिर ये मल्टीलेटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इसका निर्माण होता है आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का। तो इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? जो बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान है या फिर अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक जो संस्था है उसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? क्योंकि जो विभिन्न देशों द्वारा अपनी समस्याएं हैं और जो वैश्विक समस्या है, मतलब देश की खुद की समस्या और विश्व स्तर पर जो समस्याएं हैं, तो उसमें साझा विचार विमर्श कर सकें ग्लोबलाइजेशन के द्वारा। तो इससे क्या होगा, उचित समाधान प्राप्त करने के लिए क्या होगा, इसमें निष्पक्ष और तटस्थ मंच की आवश्यकता होती है। ओके, जिससे जो सदस्य देश हैं उनमें शांतिपूर्ण सहअस्तित्व का विकास हो सके और सभी देशों को प्रतिनिधित्व प्राप्त हो सके। ओके, और ये सभी जो मानक होंगे ये भी अंतर्राष्ट्रीय प्रावधानों से निर्मित होंगे। तो इस प्रकार ये इनकी आवश्यकता पड़ती है बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान की। ओके, तो अब हम स्टार्ट करेंगे आईएमएफ के बारे में। तो जो आईएमएफ का स्थापना का विचार जो हम देखे थे ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से, तो ये यहाँ से निकल के आया था। और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ गई थी आईएमएफ की, तो ये हम देख भी चुके हैं, क्योंकि जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो उसके बाद पुनर्निर्माण में सहयोग देना जो विभिन्न राष्ट्र हैं और सदस्य देशों के बीच अधिक आर्थिक सहयोग के लिए इसकी स्थापना की गई थी। ओके, और भारत इसमें आईएमएफ का एक प्रमुख सदस्य देश है। ओके, ये सारी चीज़ आपको PDF में मिल जाएंगी और जो क्वेश्चन आपको पूछता है वो यही है, आईएमएफ के उद्देश्य क्या है। ओके, तो जो अंडरलाइन किया हुआ है वो important टर्म है, ये आपको लिखना ही है जब आप उद्देश्य लिखेंगे। तो इसमें पहला उद्देश्य क्या है, अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को प्रोत्साहित करना। दूसरा क्या है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का संतुलित विकास करना। और जो एक्सचेंज रेट है, विभिन्न देशों के मध्य जो एक्सचेंज रेट है तो उसमें स्थिरता बनाए रखना और सदस्य देशों के जो प्रतिकूल भुगतान संतुलन, तो जो बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट होता है, बीओपी अकाउंट, ओके, चालू खाता और जो पूंजी खाता, तो इनका योग से बनता है भुगतान संतुलन खाता होता है। तो उसमें अगर वो प्रतिकूल स्थिति है तो उसके लिए क्या करना है, अस्थायी तौर पर आर्थिक सहायता दिया जाता है आईएमएफ के द्वारा, ताकि वो अपना भुगतान संतुलन को अनुकूल बना सके। ओके, तो ये भी इसका एक उद्देश्य है। साथ ही साथ बहुपक्षीय भुगतान की व्यवस्था करना, मतलब विभिन्न देशों का जो अंशदान होगा भुगतान में, तो बहुपक्षीय भुगतानों की व्यवस्था करके विनिमय प्रतिबंध, ओके, तो जो एक देश से दूसरे देश के बीच जो विनिमय किया जाएगा तो उनके मध्य जो प्रतिबंध है तो उसको समाप्त करने या कम करने की दिशा में प्रयास करना, यह भी इसका एक उद्देश्य है। और अंतर्राष्ट्रीय अदायगी के संकट के समय असंतुलन की मात्रा एवं अवधि में कमी करना, तो कोई देश है तो वो कमज़ोर अगर उसकी इकोनॉमी है तो उसको अगर अंतर्राष्ट्रीय रूप से जो अदायगी करना है, पैसा देना है, तो उसके लिए जो असंतुलन की मात्रा है और अवधि, तो उसमें कमी करना, ये भी इसका एक उद्देश्य है आईएमएफ का। और जो सदस्य देश हैं तो उनको विशेष आहरण अधिकार आवंटित करना, ओके, तो ये विशेष आहरण अधिकार क्या होता है ये अपन नीचे देखेंगे अभी डिटेल में। तो ये सभी इसके उद्देश्य है आईएमएफ के। तो ये आपको लिख के आना है, एग्जाम में अगर पूछेगा तो फोर मार्क्स में पूछ सकता है, एट मार्क्स में भी पूछ सकता है। तो जो विशेष आहरण अधिकार है ये क्या होता है, एसडीआर, जो स्पेशल ड्रॉविंग राइट्स, ओके, तो ये कोई मुद्रा नहीं है बल्कि ये क्या है, आईएमएफ की अकाउंटिंग यूनिट है, मुद्रा पत्र कहते हैं, क्योंकि ये क्या है, जो सदस्य देश है तो इसके बीच जो विभिन्न सदस्य देश हैं तो उनके मध्य क्या होता है, कोई भौतिक राशि का हस्तांतरण नहीं होता है, केवल एक देश का जो अकाउंट है उससे दूसरे देश के अकाउंट में एसडीआर है ना, तो विशेष आहरण अधिकार का ट्रांसफ़र किया जाता है। तो ये कैसे होता है, तो इसको समझने के लिए आपको आगे देखना पड़ेगा क्या है ये। और जो एसडीआर बास्केट है इसमें पांच प्रकार की जो मुद्राएं हैं, यूएस का जो डॉलर है, यूरो, चीनी युआन, जापान का जो येन है और यूके का स्टर्लिंग पाउंड, तो ये सम्मिलित होता है। और ये इसमें कैसे प्रविष्टि होता है तो ये आगे हम देखते हैं। तो जो एसडीआर है, ओके, तो जो आईएमएफ के सदस्य देशों को उनके पूंजीगत अंशदान के अनुपात में एसडीआर आवंटित होता है, जिसका उपयोग सिर्फ सदस्य देशों की सरकारें ही कर सकती हैं, ओके, ना कि कारोबारी संस्थानें। तो आपको ध्यान रखना है एसडीआर का उपयोग केवल जो सदस्य देश है, मतलब कि जो सरकार है वो कर सकता है, ना कि उनके अंदर की जो कारोबारी संस्थान है वो कर सकता है, ओके। तो ये एक लेखा मुद्रा है, अर्थात एक देश के लेखा से निकाली गई और उसे दूसरे देश की लेखा में प्रविष्टि द्वारा लेन देन के रूप में प्रयोग किया जाता है एसडीआर का।
चूँकि इसका विनिमय दर अन्य सभी मुद्राओं की तुलना में अधिक स्थायित्व एवं सुरक्षित होता है, इसलिए इसे कागजी स्वर्ण कहा जाता है, पेपर गोल्ड। ओके, आपको पूछ सकता है एसडीआर को पेपर गोल्ड क्यों कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आपको PDF में मिल जाएगा। तो आप समझते हैं एसडीआर होता क्या है। ओके, तो जैसे कि ये एक देश है और ये दूसरा देश है, तो जैसे कि भारत एक विकासशील देश है, उसको कच्चे तेल की आवश्यकता है, तो उसको विकसित देश जैसे कि अमेरिका, तो वहाँ से कच्चे तेल का आयात करना है, तो वो क्या कर सकता है, जो एसडीआर बास्केट है, तो भारत ने जैसे कि एक बिलियन डॉलर, तो जैसे कि अड़सठ हज़ार, छः हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए है ना, तो वो दे दिया, तो उससे क्या मिलेगा, आईएमएफ को पैसा दिया तो उसको एक बिलियन डॉलर का एसडीआर मिल गया। ओके, तो ये क्या करेगा, अमेरिका को पैसा देने की जगह एक बिलियन डॉलर का एसडीआर उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगा। ओके, और वहाँ से कच्चा तेल प्राप्त कर लेगा। तो इस प्रकार से एसडीआर का एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरण किया जा सकता है। ओके, तो ये होता है एसडीआर। ओके, नेक्स्ट देखेंगे आईएमएफ की संरचना एवं संगठन। तो इसमें क्या होता है, आईएमएफ में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में पहला होता है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स। ओके, तो ये किससे निर्माण निर्मित होता है, प्रत्येक सदस्य देश का एक गवर्नर होगा जो कि वित्त मंत्री होगा, और एक वैकल्पिक गवर्नर गवर्नर होता है जो कि रिजर्व बैंक। ओके, तो जैसे कि भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं, वो इसके वैकल्पिक गवर्नर कहलाएंगे। ओके, तो ये क्या काम करते हैं, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स आईएमएफ का नियंत्रण और प्रबंधन करते हैं, और जो वैकल्पिक गवर्नर है वो मुख्य गवर्नर की अनुपस्थिति में मतदान कर सकता है। और इसकी जो बैठक है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की, वो सितंबर अक्टूबर में होता है, और ये क्या करते हैं, आईएमएफ के कार्यों की समीक्षा करते हैं और भविष्य के लिए नीति निर्धारण करते हैं। और एक होता है कार्यकारी निर्देशक मंडल, तो ये जो रोजमर्रा के कामकाज है उसका प्रबंध करने के लिए कार्यकारी निर्देशक मंडल होता है, और इसका चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर कहलाता है। ओके, तो क्रिस्टियन लिगार्ड जो आईएमएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, तो आपको ध्यान रखना है। और भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले कार्यकारी निर्देशक भारतीय उपमहाद्वीप के तीन और देशों का भी प्रतिनिधित्व करता है। ओके, जो कार्यकारी निर्देशन मंडल में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व करता है वो बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका का भी प्रतिनिधित्व करता है। तो ये हो गया। आपको पूछ सकते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन आईएमएफ के उद्देश्य एवं इसकी संरचना बताइए। तो उद्देश्य हम देख चुके हैं और संरचना में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और कार्यकारी निर्देशक मंडल होता है। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इससे रिलेटेड आपको प्रमुख बातें पूछ सकता है आईएमएफ का कि इसका कार्यप्रणाली किस प्रकार से है। तो जो आईएमएफ है, तो ये आईएमएफ से ऋण की सुविधा लेने के लिए आईएमएफ की सदस्यता आवश्यक है। केवल सदस्य देश ही आईएमएफ से ऋण प्राप्त कर सकते हैं। और इसमें कोटा खरीदने पर क्या होता है, ये सदस्यता प्राप्त होता है। ओके, तो इस कोटे के आधार पर किसी सदस्य देश का मतदान अधिकार निर्धारित होता है। तो जो मत मताधिकार है वो ढाई सौ मत सदस्यता के गवर्नर को और उसके देश को प्राप्त कोटे में से प्रत्येक एक लाख पर एक अतिरिक्त मत देने का मताधिकार प्राप्त होता है। ओके, तो इसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। ओके, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये चीज़ें। ओके, जो सर्वाधिक कोटा वाले सिर्फ पाँच देश कौन कौन से आईएमएफ में, तो पहला है यूएसए 17.46%, फिर जापान है, फिर चीन है, जर्मनी और फ्रांस। तो मतलब कि सर्वाधिक कोटा वाले जो देश हैं तो इनको ज़्यादा मताधिकार भी प्राप्त होता है, तो इसलिए इसकी आलोचना भी किया जाता है कि जो यूएसए है जो सबसे ज़्यादा अंशदाता देश है तो आईएमएफ का जो मताधिकार का ज़्यादा प्रयोग कर पाता है, तो इसलिए जो कहा जाता है कि आईएमएफ है विकसित देश के लिए कार्य किया करता है, तो इस प्रकार से इसकी आलोचना भी की जाती है। ओके, तो ये चीज़ें आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, PDF में मिल जाएगा आपको। नेक्स्ट हम देखेंगे इसमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और भारत। तो भारत का आईएमएफ से क्या संबंध है, तो आईएमएफ का संस्थापक सदस्य रहा है भारत, और जो आर्थिक सुधार है 1991 के पहले अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से बड़ी मात्रा में ऋण लेने वाला देश था भारत पहले, लेकिन अभी आईएमएफ का सारा लोन चुका चुका है भारत, और साथ ही साथ जो आईएमएफ के द्वारा जो ऋण दिया जाता है, ओके, तो उस ऋण में भारत अपनी सहभागिता भी देता है, मतलब भारत उसमें अपना पैसा मिलाता है। तो आईएमएफ की वित्तीय लेन देन योजना एक होता है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन प्लान, तो इसमें भारत को 2002 से ऋणदाता बनने की अनुमति प्रदान है। तो भारत इसमें अब तक 205 मिलियन डॉलर का योगदान कर चुका है, जिसके माध्यम से गरीब और कम आय वाली अर्थव्यवस्थाओं के भुगतान संतुलन में सहायता मिल रही है। ओके, तो जो पहले ऋण लेता था अब ऋण देने की स्थिति में आ गया है भारत। तो इस प्रकार से आप चीज़ों को लिख सकते हैं अगर आपको क्वेश्चन पूछता है आईएमएफ और भारत की स्थिति के बारे में बताइए करके। ओके, तो आईएमएफ द्वारा भारत के मजबूत मौलिक अर्थव्यवस्था, विश्व अर्थव्यवस्था में बढ़ते कदम को कद को स्वीकार किया गया है। तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं इसमें, तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी पूछ सकता है आपको। अब इसके बाद देखेंगे जो वर्ल्ड बैंक है। ओके, तो वर्ल्ड बैंक क्या है, तो जो विश्व युद्ध दो, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था तो उससे जो अर्थव्यवस्थाएं हैं तो उसके पुनर्निर्माण के लिए स्थापित किया गया था वर्ल्ड बैंक को भी, और इसका कालांतर में प्राथमिक रूप से लक्ष्य क्या हो गया था, ये विकासोन्मुख, इसकी प्राथमिकता विकासोन्मुख हो गई थी अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक। ओके, तो जो हम देखे थे आईबीआरडी जो कि विश्व बैंक कहलाता है, तो इसका गठन सदस्य देशों को आर्थिक पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देने के लिए और विश्व में गरीबी कम करने और अंतर्राष्ट्रीय निवेश को बढ़ावा देने के लिए इसका गठन किया गया है। ओके, तो ये विश्व बैंक, तो ये पांच संस्थाओं का एक समूह है, तो ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप कहलाते हैं। इसमें पहला है अंतर्राष्ट्रीय विकास एवं पुनर्निर्माण bank IBRD, International Bank for Reconstruction and Development. Second है अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, फिर है अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, बहुपक्षीय निवेश गारंटी संस्था और निवेश विवादों को सुलझाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय केंद्र ICSID। Okay, तो ये विश्व बैंक समूह कहलाते हैं। इसके एक एक जो प्रावधान देख लेते हैं आईबीआरडी, तो ये क्या कार्य करता है, मध्यम आय वाले सापेक्ष गरीब अर्थव्यवस्था में गरीबी उन्मूलन के लिए आय बढ़ाने की दिशा एवं क्षमता निर्माण हेतु कार्य करता है। ओके, तो इंटरनेशनल डेवलपमेंट जो एसोसिएशन है ये कार्य क्या करता है, विश्व के सर्वाधिक जो 79 गरीब देश है तो उस पर कार्य कर ध्यान देता है। और जो प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय उत्पाद, जो सकल राष्ट्रीय आय है वो अगर ग्यारह सौ पैंसठ डॉलर से कम है तो उसमें ही आईडीए योगदान देता है। ओके, थर्ड है इसमें आईएफसी, तो ये जो अपन देखें अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, तो ये क्या करता है, जो सदस्य देश के जो कारोबारी संस्थाएं हैं, निजी संस्थाएं हैं, तो वो यहाँ से ऋण प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट है एमआईजीए, तो ये क्या चीज़ था, बहुपक्षीय निवेश गारंटी संस्था। ओके, तो ये गारंटी प्रदान करता है विदेश में होने वाले निवेश के लिए। ओके, और आईसीएसआईडी तो अपन देखे थे ये निवेश विवादों का निपटारा करता है। तो ये सभी पांच संस्थाएं मिलकर के वर्ल्ड बैंक ग्रुप कहलाता है। तो ये आप PDF में अच्छे से पढ़ सकते हैं। और इसका उद्देश्य क्या है, विश्व बैंक के उद्देश्य, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको पूछ सकता है। विश्व बैंक के उद्देश्य, तो सदस्य देशों में आर्थिक पुनर्निर्माण और विकास के लिए दीर्घकालिक पूंजी उपलब्ध कराना। तो आपको डिफरेंस भी पूछ सकता है, आईएमएफ क्या करता है, अल्पकालिक सहायता प्रदान करता है, लेकिन विश्व बैंक क्या करता है, दीर्घकालीन पूंजी प्रदान करता है। तो ये इन दोनों में डिफरेंस है। और सदस्य देशों में पूंजी निवेश को प्रोत्साहित करने हेतु पूंजी की व्यवस्था करना, ये भी इसका एक उद्देश्य है। साथ ही साथ भुगतान संतुलन की समस्या और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के संतुलित विकास के लिए दीर्घकालिक पूंजी निवेश, तो इसको प्रोत्साहित करना। साथ ही साथ सदस्य देशों की लघु एवं बृहद परियोजनाओं के क्रियान्वयन हेतु ऋण प्रदान करना या ऐसे ऋणों के लिए गारंटी देना। साथ ही साथ युद्ध से पीड़ित देशों की अर्थव्यवस्थाओं को शांतिकालीन अर्थव्यवस्था में परिवर्तित करने के लिए कार्यक्रम लागू करना। तो ये सभी इसके उद्देश्य हैं विश्व बैंक के। तो साथ ही साथ जो राज्य हैं, भारत तो लोन लेता ही है, साथ ही साथ राज्य भी विश्व बैंक से लोन लेते हैं, जैसे छत्तीसगढ़ राज्य ने भी विश्व बैंक से लोन लिया हुआ है। ओके, और इसमें आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ सकता है विश्व बैंक के संगठन एवं संरचना। तो त्रिस्तरीय संरचना है, इसमें भी अध्यक्ष होता है, फिर अधिशासी निर्देशक होता है, फिर शासक मंडल। ओके, और इसके साथ ही साथ बहुत सारे बोर्ड भी है, गवर्नरों का बोर्ड होता है, प्रशासनिक संचालक बोर्ड होता है, सलाहकार समिति होती है और ऋण समिति। तो ये सभी महत्वपूर्ण समितियां होती हैं विश्व बैंक के संगठन में। साथ ही साथ इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, वित्तीय योगदान के हिसाब से मतदान की शक्ति प्राप्त होती है। तो जितना ज़्यादा जो पैसा मिलाएगा विश्व बैंक में उतना ही उसको मतदान का अधिकार होगा। तो जैसा कि हम आईएमएफ में देखे थे वैसे ही इसमें भी है। और प्रशासनिक निर्देशक बोर्ड, तो इसकी बैठक की अध्यक्षता जो शासक मंडल के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, इसको आपको पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे विश्व बैंक और भारत। तो भारत विश्व बैंक के संस्थापक सदस्यों में से है और मताधिकार के मामले में विश्व बैंक में भारत का सातवां स्थान है, 2.91%। ओके, 2017 की स्थिति में है ये। और भारत के आर्थिक विकास को गति देने के लिए को और त्वरित करने के लिए विश्व बैंक ने देश की विभिन्न विकास परियोजनाओं में दीर्घकालिक पूंजी निवेश करके योगदान प्रदान किए हैं और दीर्घकालिक ऋण भी प्रदान किए हैं। तो किस क्षेत्रों में निवेश किए हैं और योगदान किए हैं, ऋण प्रदान किया है भारत को विश्व बैंक ने परिवहन एवं संचार के क्षेत्र में, सिंचाई, शिक्षा, जलापूर्ति, विद्युत शक्ति के क्षेत्र में, जनसंख्या नियंत्रण, गरीबी उन्मूलन, बुनियादी ढांचा, ग्रामीण विकास, सड़क निर्माण, तो इन सभी क्षेत्रों में विश्व बैंक ने भारत को आर्थिक सहायता दी है। और किसके माध्यम से प्रदान किया जाता है ये भारत विकास मंच 1994 में जिसका गठन किया गया था, तो इसके माध्यम से ये सभी सहायता भारत को प्राप्त हुआ है विश्व बैंक से। ओके, और आरबीआई के एक निर्णय के अनुसार भारत विश्व बैंक द्वारा निर्गत निजी स्थानापन्न बॉन्ड, तो ये जो स्पेशल प्राइवेट प्लेसमेंट बॉन्ड है, तो ये जो भारत है विश्व बैंक से खरीद करके ऋण की जो और सुविधाएं हैं वो प्राप्त करता है। तो ये सारी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा, आपको तभी अच्छा मार्क्स मिलेगा। ओके, तो इसमें आपको ये सारी चीज़ें लिखना है। विश्व बैंक समय समय पर सदस्य देशों की अर्थव्यवस्थाओं का लोक व्यय एवं ऋण प्रबंधन का पुनरीक्षण करता है ताकि अर्थव्यवस्थाओं के नीति निर्धारकों को नीतियां बनाने में सहायता मिल सके। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको लिखना है। भारत के साथ संबंध में पूछते हैं तो इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो एशिया जो क्षेत्र है तो उसका विकास करने के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक का गठन किया गया था 1966 में। ओके, तो इसके 31 संस्थापक सदस्य थे और अभी 67 सदस्य है। तो ये क्या है, बहुपक्षीय विकास बैंक है और इसमें अमेरिका और जापान, तो इनका जो योगदान है, अंशदान है, पूंजी जो इसमें मिला है एशियन डेवलपमेंट बैंक में, तो वो सबसे ज़्यादा है। और इसकी प्रकृति एशिया के क्षेत्र के लिए है और क्षेत्रीय सहयोग और एशिया और प्रशांत क्षेत्र, जो प्रशांत महासागर के क्षेत्र से लगे हुए जो देश हैं तो उनके बीच उनका विकास करना इनका लक्ष्य है एशियाई विकास बैंक का। ओके, तो इसके उद्देश्य आपको पूछ सकते हैं एशियन डेवलपमेंट बैंक, तो जो एशियाई देश है तो उसमें गरीबी उन्मूलन, सतत आर्थिक विकास, ओके, और पर्यावरण की जो निरंतरता है सस्टेनेबल, तो इस चीज़ों को बना के रखना, सूचना प्रसारण और क्षेत्रीय एकीकरण और बढ़ोतरी करना, तो ये सभी इसका उद्देश्य है। साथ ही साथ जो सदस्य देशों को सहायता के साथ साथ वित्तीय पोषकता, तो ये सभी प्रदान करना और तकनीकी सहायता प्रदान करना, ये भी इसका लक्ष्य है। और ये न केवल केंद्रीय सरकारों बल्कि निजी क्षेत्र और एनजीओ को भी गरीबी उन्मूलन के प्रयास में सहभागिता प्रदान करता है, ऋण प्रदान करता है। साथ ही साथ जो यूएनओ है और अन्य जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं हैं उसके साथ सहयोग और उनके जो उद्देश्य हैं, यूएनओ के जो उद्देश्य हैं, तो उसको आगे बढ़ाने वाली अन्य गतिविधियों को भी ये बढ़ावा देता है और ज़रूरी सेवाएं प्रदान करता है एडीबी। तो ये सभी इसके उद्देश्य हैं, ये भी आपको पूछ सकता है क्वेश्चन में। और एडीबी और भारत के बारे में आपको पूछे तो आपको क्या बताना है, एडीबी के पूंजी हिस्से में भारत की हिस्सेदारी 7.19% है, जबकि मताधिकार में 6.05% का योगदान है भारत का 2016 की स्थिति में। ओके, और भारत ने एडीबी से 1986 के बाद से जो ऋण लेना स्टार्ट किया ऊर्जा, परिवहन, संचार, उद्योग और सामाजिक ढांचा के क्षेत्र के लिए। ओके, और साथ ही साथ तकनीकी सहायता भी प्राप्त किया है एडीबी के माध्यम से। और एडीबी के बोर्ड ऑफ गवर्नेंस में वित्त मंत्री भारत के गवर्नर हैं और सचिव आर्थिक मामले इनके वैकल्पिक गवर्नर हैं। ओके, जैसे कि हम आईएमएफ में देखे थे जो वित्त मंत्री है तो वो भारत के गवर्नर होते हैं और जो आरबीआई के गवर्नर है वो वैकल्पिक गवर्नर होते हैं। लेकिन एडीबी में जो सचिव होते हैं आर्थिक मामले के वो इसके वैकल्पिक गवर्नर होते हैं। ओके, तो ये संबंध है एडीबी और भारत का। साथ ही साथ एक और बैंक है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, तो ये एआईआईबी, तो इसका मुख्यालय बीजिंग है, बीजिंग में है चीन में। और चीन के नेतृत्व में जून 2015 में इसके गठन के लिए समझौता हुआ था, जिसमें भारत सहित 50 देशों ने हस्ताक्षर किया था और चीन सबसे ज़्यादा इसमें अंशधारी देश है इसमें एआईआईबी में, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में। ओके, तो इसके जो अधिकृत पूंजी है वो 100 अरब डॉलर है, जिसमें 75% जो एशिया के देश है वो इसमें योगदान कर सकते हैं। और एआईआईबी का लक्ष्य क्या है? एक बहुपक्षीय संस्था के रूप में एशिया के क्षेत्र में आधारभूत ढांचा परियोजनाओं के लिए वित्त उपलब्ध कराना। ओके, तो आपको 4 मार्क्स में पूछ सकता है एआईआईबी के बारे में, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है अभी। ओके, तो आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, तो ये अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है अपना paper-7 का part-2 में। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है, प्रिपेयर करना है किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। तो, अ, जो क्वेश्चन है, उद्देश्य और जो फंक्शन है और इनके लक्ष्य क्या हैं, तो इस प्रकार से आपको पूछा जाता है। तो इस प्रकार से जब आप टॉपिक पढ़ेंगे तो इनको प्रिपेयर करना है। ओके, तो दोस्तों ये लेक्चर यहीं कंप्लीट होता है। Okay, thank you friends.